हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ और आपसे ये आशा करता हूँ कि आप भली भांति होंगे, आपका जो पढ़ाई है वो फुल फ्लेज में चल रहा होगा, पूरे व्यापक स्तर पे चल रहा होगा, ठीक है, पूरे जोश और खरोश के साथ आपकी पढ़ाई चल रही होगी। हम आपसे साथ ही साथ ये भी आशा करते हैं कि आप इसके पहले के हमारे वीडियोस को लगातार देखते आ रहे होंगे। विशेष रूप से चूँकि आज हम लोगों का क्लोज टेस्ट का ये सेकंड पार्ट है, तो हम आपसे कम से कम ये आशा करते हैं कि आपने हमारे क्लोज टेस्ट के पार्ट वन को ज़रूर से देखा होगा, ठीक है। तो आइए आज के क्लोज टेस्ट पार्ट टू में हम लोग आगे कुछ सीखना शुरू करेंगे, कुछ और क्वेश्चन को हम लोग सीखेंगे और क्वेश्चन को सॉल्व करने के कई और कॉन्सेप्ट को भी हम लोग सीखेंगे, ठीक है। लेकिन इसके साथ ही साथ हम आपको पहले रिमाइंड करवाते चले, हम आपको रिपीट करते चले कि पिछले क्लास में अर्थात क्लोज टेस्ट के पार्ट वन में हमने आपको बताया था कि क्लोज टेस्ट क्या है भाई। तो एक स्टोरी होता है, एक पैसेज होता है जिससे कुछ वर्ड को रिमूव कर लिया गया होता है और उस वर्ड के साथ कुछ और वर्ड को ऐड करके वो जो वर्ड रिमूव किया था उसके जगह पे जो फिलर क्रिएट होते हैं, जो फिल इन द ब्लैंक्स बनता है, ठीक है, तो जो खाली स्थान बनता है उसके लिए आपको चार ऑप्शन गिवन होते हैं, ठीक है। अपने cgl और chsl टीयर वन की बात करें तो दोनों ही एग्जाम में क्लोज टेस्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और दोनों ही एग्जाम में क्लोज टेस्ट से पांच क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये पिछले फाइव टू सेवन ईयर्स का अपना ट्रेंड बना हुआ है, ठीक है। तो ऐसा जब भी कभी पूछा जाता है, दैट इज क्लोज टेस्ट का जो पांच क्वेश्चन पूछा जाता है, तो हम लोग जानते हैं कि टीयर वन में हमारा हर एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है, ठीक है। तो कुल मिला के क्लोज टेस्ट से अब दस नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आप यदि चाहें तो दस का दस इसमें गेन कर सकते हैं, क्योंकि क्लोज टेस्ट काफ़ी इजी लेवल का देखने को मिलता है हम सबों को एसएससी के टीयर वन एग्जाम में, चाहे वो cgl हो या chsl हो, ठीक है। और कई बातों का हम लोगों को इसमें ध्यान रखना होता है। जो चार ऑप्शन गिवन होते हैं, यदि क्लोज टेस्ट थोड़ा डिफिकल्ट हो, यदि क्लोज टेस्ट थोड़ा सा डिफिकल्ट हो तो आप देखेंगे कि उसके जो चार ऑप्शन होते हैं उन चार ऑप्शंस में से कम से कम दो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाते हैं, अर्थात ऑप्शन को एलिमिनेट हम लोग करना सीखते हैं, ठीक है। लेकिन यदि बहुत इजी हो तो उसमें एलिमिनेशन प्रोसेस यूज करने की कहीं कोई ज़रूरत नहीं होती।
ये सारी बातें हम आपको इसलिए बता रहे हैं ताकि आपके एग्ज़ाम में जब ये सारी चीज़ें आपको दिखाई देंगी तो आप इनका यूज़ अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग कर पाएंगे। आप जब cloze test के क्वेश्चन को देखेंगे एग्ज़ाम में तो वहाँ पे आपको रियलाइज़ होना चाहिए कि ये किस लेवल का है, इसकी डिफ़िकल्टी लेवल कहाँ तक की है, ठीक है, और इसमें हमें क्या-क्या कॉन्सेप्ट यूज़ करना है, कौन-कौन सा प्रोसेस यूज़ करना है वाइल सॉल्विंग cloze test. ठीक है, बात समझ में आ रही है। इसके अलावा भी हमने आपको cloze test के पार्ट वन में बताया था कि cloze test को बनाने के लिए हम लोगों का सब कुछ ठीक-ठाक होना ज़रूरी है। सब कुछ यानी यानी इंग्लिश के जो, अ, मुख्य रूप से तीन सेक्शन माने जाते हैं, पहला रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, दूसरा ग्रामर, तीसरा वोकेबलरी। इन तीनों ही सेक्शन का यहाँ पे जम के यूज हम सबों को देखने को मिलता है। ठीक है, कैसे मिलता है भाई? तो जो चार ऑप्शन आपको गिवन होते हैं खाली स्थान में भरने के लिए जो दिए गए होते हैं, उनका मीनिंग हम सबों को चाहिए। और कई बार आप देखेंगे कि जो चार ऑप्शन होते हैं, या तो चार के चार ऑप्शन सिनोनिम्स होंगे या चार में से दो तीन ऑप्शन एक दूसरे के सिनोनिम्स होंगे, ठीक है, जिनका मीनिंग सेम होता है। तो चार में से दो से तीन वर्ड के मीनिंग सेम होते हैं, फिर हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, ये भी हो सकता है, वो भी हो सकता है, कौन सा होगा। उसके लिए आपको क्या करना है, तो थोड़ी देर वेट करना होता है। आप उस क्वेश्चन का आंसर तुरंत न करें, थोड़ी देर वेट कर लीजिए। थोड़ी देर वेट करने के बाद आपको उस क्वेश्चन का कौन सा अप्रोप्रिएट ऑप्शन यूज करना है, ये क्लू आपको cloze test में ही गिवन होता है। तो cloze test की ये एक बड़ी ही सुंदर विशेषता है, ठीक है, कि यदि किसी दो वर्ड में, तीन वर्ड में आप कंफ्यूज हो जाते हैं, लगता है कि तीनों ही हो सकता है, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है। Drop that option, drop that question for a moment, for a while, और आप आगे बढ़ते जाइए। उस क्वेश्चन को थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, आप आगे बढ़ते जाइए। उसी cloze test के जो पैसेज गिवन होते हैं, उसकी जो स्टोरी गिवन होती है, उसी स्टोरी में उसका क्लू आपको देखने को मिलता है। ठीक है, तो यहाँ से ये आपको मिल जाता है। और क्या देखना होता है भाई, तो आप उसका टोन चेक कीजिए, जहाँ पे वो वर्ड फिल करना है उस सेंटेंस का टोन, उस पैराग्राफ का टोन पॉजिटिव है तो पॉजिटिव वर्ड आप फिल कीजिए, नेगेटिव है तो नेगेटिव वर्ड आप फिल कीजिए। ठीक है, तो वोकैब आपको आना चाहिए, वोकैब आपका ठीक होना चाहिए, अंडरस्टैंडिंग आपकी अच्छी होनी चाहिए और साथ ही साथ आपका ग्रामर भी अच्छा होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि कई बार आप देखेंगे कि जो वर्ड्स आपको गिवन होते हैं उसको हम लोग केवल पार्ट्स ऑफ स्पीच के आधार पे आंसर करके निकल जाते हैं। कई बार जो फिक्स प्रेपोजिशन होता है या जो फ्रेजल वर्ब होता है या जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स होते हैं जिनका यूज़ किसी भी एक सर्टेन मीनिंग को एक्सप्रेस करने के लिए किया जाता है, जिसको हम लोग बोलचाल की भाषा में कोलोकेशन कहते हैं।
ठीक है, तो कोलोकेशन का यूज़ भी आपको आना चाहिए। कोलोकेशन यदि आपको याद हो तो आप बिना सेंटेंस का मीनिंग जाने हुए भी cloze test के क्वेश्चन का अप्रोप्रिएट आंसर करके आसानी से निकल सकते हैं। ठीक है, तो आइए अब आज के क्लास की हम लोग यहाँ से शुरुआत करते हैं। अब देखिए, ये हमारे सामने एक cloze test का क्वेश्चन दिखाई दे रहा है। इसमें हम लोगों को सीखने की ज़रूरत है। क्या सीखना है भाई कि कहाँ पे कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच हम यूज़ करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम आपको लेकर चलते हैं यहाँ पे सामने देखिए, reading books makes us healthy wealthy and क्या बनता है। तो जैसे हम लोगों ने बचपन से कहावत सुना है, early to bed and early to rise, keep yourself healthy wealthy and wise. तो जरा देखिए, ये दो वर्ड यहाँ पे रिपीट कर गया, हेल्दी वेल्दी, तो और क्या आना चाहिए था, वाइज। ठीक है, अर्थात यहाँ पे हमें एडजेक्टिव की जरूरत थी। ठीक है, अब इसके आगे देखिए, तो इसके बारे में हमने आपको पिछले क्लास में भी बताया था कि यदि आपके इंग्लिश वीक है, यदि आपके इंग्लिश वीक है, आपके अंडरस्टैंडिंग वीक है, तो आपको क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले आपको इस cloze test के स्टोरी को पूरा पढ़ना चाहिए एक बार। ठीक है, without putting the appropriate option to their respected place. ठीक है, बिना क्वेश्चन का ये जो ऑप्शन है, बिना इस ऑप्शन को फिल किए हुए आपको पूरे स्टोरी को एक बार पढ़ना चाहिए। पूरे स्टोरी को जब हम, जब हम लोग पढ़ते हैं तो इसकी आधी अधूरी कहानी हम सबों को पता हो जाती है। और cloze test की सबसे सुंदर विशेषता ये है कि यदि आपको इसकी आधी अधूरी कहानी भी पता हो जाती है तो आप इसको पूरा का पूरा फिल कर सकते हैं। ठीक है, फिर चाहे इसमें 5 क्वेश्चन पूछा गया हो या 10 क्वेश्चन पूछा गया हो या कितने भी इसके क्वेश्चन पूछे जाएं, इसमें से मैक्सिमम के आंसर आप करेक्ट करके निकल जाएंगे। ये इसका अपना एक स्पेसिफिक क्वालिटी है। ठीक है, इसीलिए cloze test को सभी बच्चों को फोकस करना चाहिए। ठीक है, अब आप देखिए, ये आपके cgl 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है। जरा इसका लेवल देख लीजिए कितना छोटा सा है और कितना आसान सा है। ठीक है, तो इसी लेवल के क्वेश्चन हम लोगों को टीयर 1 के एग्जाम में देखने को मिलते हैं, चाहे वो chsl हो या cgl हो। ठीक है, दोनों ही एग्जाम में टीयर 1 के लेवल ऐसे ही हम लोगों को देखने को मिलते हैं। अब जरा यहाँ देखिए, books are the great, book जो है बहुत बड़ा है, क्या है भाई, डैश ऑफ। देखिए ग्रेट क्या होता है, एडजेक्टिव, तो एडजेक्टिव के बाद यहाँ क्या आएगा, नाउन। दूसरी बात आप समझिए, ये ऑफ क्या है, प्रेपोजिशन, तो प्रेपोजिशन के पहले क्या आता है, नाउन आता है। अर्थात यहाँ पे ये जो क्वेश्चन नंबर 2 है, यहाँ पे हमें क्या चाहिए, नाउन चाहिए। ठीक है, देखिए हम ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे समझाने का प्रयास कर रहे हैं। Of human life and serve as a friend to all, मतलब क्या कहना है कि बुक जो है इंसान का बहुत बड़ा दोस्त है। ठीक है, यह इंसान के लिए बहुत बड़ा गिफ्ट होगा, उपहार होगा, वरदान होगा। And serve as a friend to all, और ये जो बुक है ये सबों का या सभी के लिए दोस्त का रोल प्ले कर सकता है, ठीक है। The world presented by books is far more, is far more. अब देखिए फार और ये देखिए फार है यहाँ पे, तो फर्दर फार्दर का यूज हम लोगों ने सीखा था एडजेक्टिव में, क्लियर है। तो फार का यूज करते हैं दूरी बताने के लिए, फर का यूज करते थे, फर्दर का यूज करते थे किसके लिए, नेक्स्ट के सेंस में, ठीक है। फार मोर डैश देन, देखिए यहाँ पे देन लिखा हुआ है, देन लिखा हुआ मतलब यहाँ पे क्या चाहिए, कोई ना कोई एडजेक्टिव चाहिए, ठीक है। और देखिए यहाँ जो भी एडजेक्टिव चाहिए उसका कॉम्परेटिव डिग्री बनाया गया, कॉम्परेटिव बनाया तभी यहाँ देन लगा है। और देखिए यहाँ जो भी एडजेक्टिव आएगा वो मोर देन टू सिलेबल का है, मतलब वो एक बड़ा सा एडजेक्टिव है, बड़ा सा वर्ड वाला एडजेक्टिव है। क्योंकि आप याद कीजिए एडजेक्टिव पढ़ाते समय हमने आपको बताया था adjectives having more than two syllable are made, are made in comparative degree by using more. मतलब ऐसे एडजेक्टिव जो दो से ज़्यादा सिलेबल के होते हैं उनका कॉम्परेटिव डिग्री हम लोग बनाते हैं मोर का यूज करके, और सुपरलेटिव बनाते हैं मोस्ट का यूज करके, क्लियर। तो यहाँ देखिए मोर लगा हुआ है, मतलब यहाँ एक बड़ा सा एडजेक्टिव हम लोगों को देखने को मिलेगा। द रियल वर्ल्ड, मतलब यहाँ पे ये बताया गया कि किताबों की जो दुनिया होती है वो रियल दुनिया से काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है, बड़ी होती है, सुंदर होती है, ऐसा कुछ यहाँ पे सेंस आएगा। In reality reading a book is a, वास्तविकता में, सच्चाई में किताब को पढ़ना क्या है भाई, escape from dullness and drudgery. अब यहाँ पे जरा आप ध्यान दीजिए, ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का पार्ट बनता है, डल एंड ड्रजरी ये एक साथ यूज किया जाता है। डल एंड ड्रजरी मतलब होता है निराशा, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, निराशा। अब यदि ये किसी सेंटेंस का सब्जेक्ट हो और इसके लिए इसके आगे कोई वर्ब यूज करना हो हम लोगों को, तो हम लोग कौन सा वर्ब यूज करेंगे, तो हम लोग वर्ब यूज करेंगे सिंगुलर, ठीक है। आप याद कीजिए ये वही बात है जैसे हॉर्स एंड कैरेज, घोड़ा गाड़ी, ब्रेड एंड बटर, ठीक है। तो ब्रेड एंड बटर कभी साथ होता था, कभी अलग अलग होता, जब साथ होता था वो वाला केस है ये, ठीक है, बात समझ में आ रही है। या जैसे एक और हम लोगों ने पढ़ा था playfulness and innocence, innocence and playfulness of a child, ठीक है। चलिए तो ये क्या है भाई, in reality reading a book is a dash escape from dullness and drudgery of life, मतलब जो जीवन की निराशा है, ठीक है, निराशा है, उससे बचने का, एस्केप फ्रॉम मतलब किसी चीज से बच के निकल जाना, ठीक है, उससे बचने का ये बड़ा ही अच्छा एक क्या है, मीडियम है, सोर्स है, साधन है, ऐसा कुछ यहाँ पे सेंस आना चाहिए, ठीक। नेक्स्ट इसके आगे पढ़ते हैं हम लोग, it is an excellent diversion which all people can, कहता है कि एक बड़ा ही अच्छा, बहुत ही अच्छा डाइवर्जन है जिसका यूज हम लोग कर सकते हैं अपने माइंड को ये जो निराशा था, डल एंड ड्रजरी था, उसे विचलित करने के लिए, अलग करने के लिए। और ये ऐसा है डाइवर्जन जिसका उपयोग या जिसका खर्च सब लोग बियर कर सकते। तो यहाँ तो खर्च बियर करने वाला बात आएगा या नहीं तो उपयोग करने वाला बात यहाँ पे आएगा। ठीक है, आप देख पा रहे हैं इसी तरीके से आपको इनिशियली प्रैक्टिस करना होता है और इसी तरीके से इसका प्रैक्टिस कर करके आप अपने cloze test के सेक्शन को इम्प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, और यदि ये सेक्शन हमारा इम्प्रूव हो जाता है तो आप यकीन मानिए, या आप में से ऐसे कोई बच्चे यदि आपके ग्रुप में हों, कोई आपके जान पहचान में हो, तो उनसे कभी बात करके देखिएगा, पूछ के देखिएगा कि इस लेवल का जो cloze test होता है इसमें फाइव आउट ऑफ फाइव या इसी लेवल का यदि दस क्वेश्चन पूछा जाए पूछा जाए तो टेन आउट ऑफ टेन, ठीक है, दस के दस क्वेश्चन आपके सही होते हैं। और यहाँ तो अपने cgl या chsl tier one में केवल पाँच क्वेश्चन ही देखने को मिलते हैं। तो आप यहाँ पे देखिएगा कि फाइव आउट ऑफ फाइव अर्थात आपको दस में दस नंबर मिलेंगे। ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए तो अब इसको हम लोग यहाँ से फिल करना शुरू करें। पहले बोर्ड को हम लोग यहाँ पे क्लीन कर लें। ठीक है, अब आइए हमारा आंसर क्या बनना चाहिए। पहले वाले में healthy, wealthy and wise type का ऑप्शन देखा जा रहा है। ये देखिए वाइजेस्ट सुपरलेटिव डिग्री, सुपरलेटिव होगा तो यहाँ आर्टिकल द होना चाहिए जो नहीं है। विजडम बुद्धिमत्ता, चालाकी, वाइजर ये कॉम्परेटिव डिग्री, कॉम्परेटिव होगा तो यहाँ then लगा होना चाहिए, नहीं है। तो उसका ट्यूनिंग किसमें था, देखिए ये भी हमने आपको बताया था एडजेक्टिव पढ़ाते समय कि यदि एक से ज़्यादा एडजेक्टिव एक साथ यूज किया जाए, यदि एक से ज़्यादा एडजेक्टिव एक साथ यूज किया जाए तो उन सभी के सभी एडजेक्टिव्स को हम लोग एक ही डिग्री में रखते हैं। अर्थात या तो वो सारे के सारे पॉजिटिव डिग्री में होंगे, या सारे के सारे कॉम्परेटिव में होंगे, या सारे के सारे सुपरलेटिव में होंगे। ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिए, ये हेल्दी किसमें है, पॉजिटिव, वेल्दी किसमें है, पॉजिटिव। तो अब अगला जो एडजेक्टिव यूज करेंगे वो भी किसमें रहेगा, पॉजिटिव डिग्री में रहेगा। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या बनेगा, यहाँ पे हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए, बुक्स आर द ग्रेट, तो वरदान टाइप का होना चाहिए, ठीक है, या साधन टाइप का होना चाहिए, ऐसा कुछ वर्ड हम लोगों को चाहिए था। अब यहाँ पे देखें ये ब्लेस, ब्लेस क्या होता है भाई, आशीर्वाद देना। ठीक है, इसी ब्लेस का ये पास्ट टेंस है ब्लेस्ड, इसी का ये फोर्थ फॉर्म है, आईएनजी फॉर्म है। ठीक है, ब्लेसिंग, तो ये भी क्या है, वर्ब है, ये भी क्या है, वर्ब है, ये भी क्या है, वर्ब है। अब देखिए नाउन में हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ा था, क्या पढ़ा था भाई, ऐसा कोई भी वर्ड, ऐसा कोई भी वर्ड जो मुख्य रूप से नाउन नहीं हो और उसका प्रयोग यदि हमें कहीं नाउन के रूप में करना हो तो हम लोग प्रेफर करते हैं कि उसके लास्ट में एस लगा दें। ठीक है, तो ब्लेसिंग का मतलब क्या होता है, आशीर्वाद होता है। ठीक है, तो ब्लेस मतलब आशीर्वाद देना, ब्लेसिंग क्या होता है, आशीर्वाद होता है। ये आईएनजी फॉर्म है। अब इसमें यहाँ पे देखिए एस लगा हुआ है, यहाँ पे क्या लगा हुआ है, ये एस लगा हुआ है, एस लग गया तो ये किसके फॉर्म में चेंज कर गया, ये वर्ब से क्या बन गया, नाउन बन गया। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या आएगा भाई, तो एडजेक्टिव के बाद क्या आता है, नाउन, प्रीपोजिशन के पहले क्या आता है, नाउन। तो अब हमें चाहिए था नाउन। अब यदि हमें इसका मीनिंग याद नहीं हो तो भी हम इसका आंसर सिर्फ पार्ट्स ऑफ स्पीच के आधार पे उठाएँगे और वहाँ कर देंगे, मेरा आंसर बिल्कुल करेक्ट बनेगा। ठीक है, केवल पार्ट्स ऑफ स्पीच के आधार पे, क्योंकि ब्लेस वहाँ आ नहीं सकता, ब्लेसिंग वहाँ आ नहीं सकता, ब्लेस्ड वहाँ नहीं आ सकता, चूंकि वहाँ जरूरत है वर्ब की। और ये चार में से तीन वर्ड किसमें लिखे हुए थे, चार में से तीन वर्ड लिखे हुए थे वर्ब में, और वहाँ किसकी जरूरत थी हमें, वहाँ हमें जरूरत थी नाउन की। किसकी जरूरत थी, नाउन की। तो नाउन वाला जो वर्ड होगा सीधा उठाइए, पुट कर दीजिए, आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, आपका आंसर बिल्कुल सही सही बनेगा। अब चलिए इसके बाद चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो इसके क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। The world presented by books is far more, वो कहीं ज़्यादा बेहतर है, तो ज़्यादा बेहतर से रिलेटेड हम लोग ऑप्शन को ढूंढें। देखिए यहाँ पे हमें चाहिए था मोर देन टू सिलेबल का वर्ड, ठीक है। ये देखिए अब इसका जरा पार्ट्स ऑफ स्पीच हम लोग देखें। ये देखिए आई ओ एन लगा हुआ है, मतलब नाउन। यहाँ क्या चाहिए हमें, एडजेक्टिव। ये अट्रैक्टेड, ये क्या है, वर्ब है। ये क्या है, नाउन है। जरा देख, देखते रहिए आप, पार्ट्स ऑफ स्पीच का गेम देखिए कितना बढ़िया निराला है। अट्रैक्ट, ये भी क्या है, वर्ब है। ये अट्रैक्टिव, आई वी ई लगा हुआ है, ये क्या हो गया, ये हो गया एडजेक्टिव। क्या हो गया, ये हो गया एडजेक्टिव। तो हम सीधा एडजेक्टिव को उठाएँगे, डाल देंगे। यहाँ तो ये चारों के चारों ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पे जो भी वर्ड आपको लिखा हुआ है ये काफ़ी इजी वर्ड है। यहाँ पे मान लीजिए कि इसी तरीके से आपको कोई डिफिकल्ट वर्ड दे दिया गया हो जिसका मीनिंग आपको नहीं आता हो, तो भी आप इस तरीके से पार्ट्स ऑफ स्पीच का यूज़ करके आप बिल्कुल करेक्ट आंसर एग्जाम में सॉल्व कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? ये चीज़ें काफ़ी सीखने की होती है और इसके लिए हम लोग जितना ज़्यादा cloze test का प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा चीज़ें हम लोग सीखेंगे। क्योंकि देखिए ये जो cloze test होता है, सेंटेंस रीअरेंजमेंट होता है, इनका अपना कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता। मैथ का जैसे आप फॉर्मूला पढ़ते हैं, ट्रिक पढ़ते हैं, वैसे इसका कोई मैथ रीजनिंग टाइप से कोई अपना स्पेसिफिक ट्रिक नहीं होता, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता। बात समझ में आ रही है? तो इसको बनाने के लिए एक तो अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, दूसरा वर्ड का मीनिंग आना चाहिए और तीसरा कि आपको ग्रामर का अच्छा खासा नॉलेज भी होना चाहिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो क्वेश्चन नंबर थ्री हो गया हमारा। अब चलते हैं थ्री के बाद फोर की तरफ। In reality reading a book is a dash escape from dullness and drudgery of life. तो जीवन का जो भी निराशा है, परेशानी है, उससे बचने का एक अच्छा स्रोत है, बच के निकलने का। ठीक है, अब यहाँ पे जरा देखिए आप, यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ये आर्टिकल है, ठीक है। आर्टिकल के पहले क्या लिखा हुआ है, ये वर्ब लिखा, वर्ब के बाद अब क्या आएगा, ऑब्जेक्ट आएगा, ठीक है। अब ये देखिए एस्केप फ्रॉम, ये एस्केप बच निकलना, एस्केप फ्रॉम एक साथ यूज करते हैं, एस्केप के साथ हम लोग प्रेपोजिशन फ्रॉम का यूज करते हैं, ठीक है। किसी चीज से बच निकलना मतलब आर्टिकल के बाद यहाँ पे हमें क्या चाहिए, कोई ना कोई नाउन चाहिए। हमें क्या चाहिए, हमें कोई ना कोई नाउन चाहिए, ठीक है। अब जरा देखिए यहाँ पे आपको एक कंपाउंड नाउन यूज होता हुआ दिखाई देगा, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। क्योंकि ये, ये क्या है, तो ये है प्रेपोजिशन, और प्रेपोजिशन के पहले ये क्या, तो ये काम कर रहा है यहाँ पे नाउन का, ठीक है। अब प्रेपोजिशन के पहले ये काम कर रहा है नाउन का, तो इसके पहले यहाँ जो वर्ड आएगा वो नाउन भी हो सकता है, किसी दूसरे पार्ट्स ऑफ स्पीच का रोल भी प्ले कर सकता है, लेकिन ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, कंपाउंड नाउन का काम करेगा, ठीक है। चलिए तो अब क्या होगा भाई, अब जरा इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच देखिए, वेलकम एडी लगा हुआ है, अर्थात ये क्या हो गया, वर्ब हो गया। इसमें भी क्या लगा हुआ है, आईएनजी लगा, ये भी वर्ब हो गया। वेलकम है, देखिए एसीएस लगा हुआ है, ये क्या हो गया, ये हो गया वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, ये हो गया वर्ब का फोर्थ फॉर्म, ये हो गया वर्ब का सेकंड थर्ड फॉर्म, ठीक है। अब क्या बचा हमारे पास, एक ही बचा, ये वेलकम, क्योंकि ये नाउन भी है और ये वर्ब भी है, नाउन भी है और वर्ब भी है, तो नाउन के बेसिस पे उठा के हम इसका यूज कर सकते हैं, यहाँ पे वर्ब के बेसिस पे नहीं कर सकते। तो चूंकि वो नाउन और वर्ब दोनों का रोल प्ले कर रहा है, तो नाउन के रोल में यहाँ ये फिट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे चलते हैं नेक्स्ट पेज में। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। It is an excellent diversion, it is an excellent diversion which all people can, क्या कर सकते हैं। अब यहाँ पे जरा ध्यान दीजिए, ये क्या है, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है, तो मॉडल वर्ब के बाद यहाँ मेन वर्ब आ सकता है, क्या आ सकता है, मेन वर्ब आ सकता है, या इसके बाद कोई ऑब्जेक्ट आ सकता है, ऑब्जेक्ट होगा तो नाउन होगा, ठीक है, या प्रोनाउन होगा। अब आ जाइए आप यहाँ पे अफोर्डेबिलिटी, ये क्या है, तो ये हो गया देखिए अफोर्डेबिलिटी, ठीक है, वहनशीलता, ये भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, है तो नाउन बट एब्स्ट्रैक्ट नाउन। ये अफोर्डेड, ये हो गया वर्ब, ये देखिए अफोर्डिंग, ये हो गया वर्ब का फोर्थ फॉर्म, ये अफोर्ड, ये क्या है, ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। अब आप जरा ध्यान दीजिए, हमने आपको पहले से कई बार बताया है इन चीज़ों को, टेंस में भी समझाया था, उसके पहले भी कई बार हमने समझाया आपको, उसके बाद में भी कई बार हमने आपको समझाया, और आप बचपन से जानते भी हैं। क्या जानते हैं भाई, तो आप इसको बचपन से जानते हैं कि यदि किसी भी हेल्पिंग वर्ब, कोई भी हेल्पिंग वर्ब हो तो हेल्पिंग वर्ब में डू डज डिड भी आता है, हैज हैव हैड भी आता है, ठीक है। तो हेल्पिंग वर्ब में यदि कोई मॉडल ऑक्सिलियरी वर्ब हो, कोई मॉडल ऑक्सिलियरी वर्ब हो, तो किसी भी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब के बाद यदि कोई मेन वर्ब आए तो वो कौन से फॉर्म में रहता है, फर्स्ट फॉर्म में रहता है, ठीक है। अब ये देखिए अफोर्डेबिलिटी तो सहनशीलता हो गई, वहनशीलता हो गई, तो और ये क्या था, ये था वर्ब का फोर्थ फॉर्म, ये था वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ये था वर्ब का सेकंड और थर्ड फॉर्म, ठीक है। तो अब यदि यहाँ पे हमें वर्ब चाहिए तो एक ही वर्ड है जो यूज किया जा सकता है, अफोर्ड, तो सीधा उठाइए और आंसर कर दीजिए। अफोर्डेबिलिटी यहाँ पे ठीक नहीं लगता है, ठीक है, बात समझ में आई, जिसका खर्च प्रत्येक व्यक्ति सभी लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो कर सकना अर्थात यहाँ पे हमें चाहिए था वर्ब, ठीक है, बात समझ में आई। चलिए अब यहाँ से आगे चलते हैं और कुछ और नए पैटर्न के क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। ये क्वेश्चन देखिए, ये आपके CHSL 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है। अब इसमें आपको क्या देखने को मिल रहा है, अब आप जरा यहाँ पे ध्यान से देखिए। यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया गया है, ये जो cloze test आपको दिया गया है, तो इसको पढ़ना तो हम सबों को है ही। यहाँ पे देखिए रोमन नंबर में 1 2 3 4 5 लिखा गया है, ठीक है। अब जैसे ही हम लोग ऑप्शन की तरफ आते हैं तो प्रत्येक क्वेश्चन में देखिए, जैसे क्वेश्चन नंबर 5 की बात हम करें तो क्वेश्चन नंबर 5 में देखिए सब में 2 2 2 2 लिखा हुआ है, सब में क्या लिखा है, 2 2 2 2 लिखा हुआ है। हालांकि ये प्रिंटिंग एरर हो गया है हम लोगों की तरफ से। यहाँ पे सब में क्या होगा, यहाँ पे सब में 5 लिखा जाएगा। क्या लिखा जाएगा, यहाँ सब में रहेगा ये 5, सब में क्या रहेगा, 5 रहेगा। जरा 1 में देखिए, ये जितने ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं इसमें सब में 1 लिखा हुआ है, इसमें सब में 2 लिखा हुआ है। तो अब इसको देख के क्या है, इसमें सब में 3 लिखा हुआ है, इसमें सब में 4 लिखा हुआ है। अब इसको देख करके हम में से बहुत सारे बच्चे नर्वस हो जाएंगे, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, और आपको कंफ्यूज करने के लिए ही तो इस तरीके का सेटिंग किया जाता है, ठीक है। आपका जो क्वेश्चन सेटर होता है, आपका जो क्वेश्चन सेट करता है, जो व्यक्ति आपका क्वेश्चन सेट करता है, उसका माइंडसेट बस यही होता है कि जो बच्चा इस एग्ज़ाम में अपीयर होने वाला है उस बच्चे को कैसे हम लोग कंफ्यूज कर दें ताकि बच्चा गलती कर दे और एग्ज़ाम से बाहर हो जाए। क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम होता है वो आपके सिलेक्शन के लिए तो होता नहीं, आपके रिजेक्शन के लिए होता है। रिजेक्शन के लिए क्यों होता है? क्योंकि पढ़ने वाले बच्चों की कोई कमी नहीं है, ठीक है। कमी होती तो स्कोर इतना हाई नहीं जा रहा होता, ठीक है। चलिए, तो अब इसको बनाने के लिए आपको कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो इस पैटर्न का यदि कभी आपको क्वेश्चन दिखाई दे तो आपको कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ऑप्शन में जाइए, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 1, इसके ए बी सी डी ये जो चार ऑप्शन है सब में क्या लिखा हुआ, 1, अर्थात हमें किसके लिए काम करना है, इस क्वेश्चन नंबर 1, ये जो रोमन में 1 लिखा है, इसके लिए हम लोगों को यहाँ पे काम करने की ज़रूरत है। बात समझ में आ रही है। और सिमिलरली जब हम लोग 4 में आएंगे, ये क्वेश्चन नंबर 4 में, तो यहाँ देखिए सारे ऑप्शन किस में लिखे हुए हैं, 4 में। तो यहाँ पे हम लोग किसके लिए काम करेंगे, ये जो रोमन में 4 लिखा है इसके लिए काम करेंगे।
बातें समझ में आ रही है। कई बार ऐसा भी लिखा हुआ होता है, जैसे यहाँ पे आप जो देख पा रहे हैं 1 2 3 4 5 लिखा हुआ, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ऐसे कुछ क्वेश्चन के ऑप्शन आपको दिए जाएंगे। अब जैसे 5 में यहाँ लिखा रहेगा 1, ठीक है, 4 में जैसे 3 में लिखा है यहाँ पे 2, 1 में लिखा है 4 और 4 में लिखा है मान लीजिए यहाँ पे 3, 2 में लिखा है 5। बात समझ में आ रही है। इस पैटर्न का क्वेश्चन भी कई बार आपको देखने को मिलता है। और उसके बाद यहाँ पे ए बी सी डी लिखा हुआ रहेगा, आपको यहाँ पे ऑप्शंस गिवन रहेंगे, ठीक है। तो उस पैटर्न के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। तो इसको लेकर के आपको घबराने की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे मान लीजिए क्वेश्चन नंबर 2 में लिखा था रोमन में 5, मतलब इस 5 वाले के लिए हम कहाँ पे देखेंगे, ऑप्शन नंबर 2 में, जहाँ पे नंबर 2 लिखा था, ठीक है, उस पे। तो उस पैटर्न का क्वेश्चन भी हम लोग सॉल्व करने का प्रयास करेंगे, ठीक है, आगे उसको भी हम लोग सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। फिलहाल चलते हैं इस क्वेश्चन में। तो हमने आपको पहले से जो बताया है आप उन सबों का प्रैक्टिस यहाँ पे करेंगे। इस वीडियो को पॉज करके अपने स्किल को इम्प्रूव करने के लिए, डेवलप करने के लिए, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में अपीयर आप ही को होना है, मुझे तो अपीयर होना नहीं है। बात समझ में आ रही है। कोई फैकल्टी किसी एग्जाम में अपीयर नहीं होता, और फैकल्टी यदि एग्जाम में अपीयर होता है तो उनका उद्देश्य सिर्फ एक ही होता है। क्या उद्देश्य होता है भाई? कि उनको एग्जाम में क्वालिफाई नहीं करना है, ठीक है। उनका उद्देश्य बस यही होता है कि हमें जाना है और एग्जामिनेशन से अपने सब्जेक्ट के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए सारे के सारे क्वेश्चन मेमोरी बेस्ड तरीके से लेके बाहर आ जाना है, ठीक है, क्लियर है। चलिए तो अब हम लोग चलते हैं यहाँ पे internet dash known as the net, मतलब इंटरनेट को हम लोग बोलचाल की भाषा में नेट भी तो बोलते हैं, नहीं बोलते हैं? मोबाइल में नेट चल रहा है क्या, आपका नेट काम कर रहा है क्या, इस तरीके से। तो इंटरनेट को हम लोग बोलचाल की भाषा में नेट भी बोलते हैं, ठीक है। तो नेट भी बोलते हैं तो यहाँ पे भी टाइप का कोई ना कोई ऑप्शन हम लोगों को चाहिए, वर्ड हम लोगों को चाहिए, ठीक है। इज द नेटवर्क, अब ये इंटरनेट क्या है, इज द नेटवर्क. देखिए अब यहाँ पे हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो वर्ड लिखा हुआ है ये सारा का सारा क्या हो गया, तो ये सारे के सारे इन्हीं को हम लोग कहते हैं डिस्क्राइबिंग एलिमेंट, जो ग्रामर में हमने आपको पढ़ाया था सब्जेक्ट ऑफ एग्रीमेंट के फर्स्ट क्लास में, ठीक है। Is the network dash computers, अब ये किसका नेटवर्क है भाई, तो कंप्यूटर्स का नेटवर्क है, स्पैनिंग द डैश, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए is the network dash computers, अब मतलब यहाँ पे ये किसका नेटवर्क है, तो कंप्यूटर्स का नेटवर्क है, तो कहाँ से रिलेटेड ऐसा कुछ ऑप्शन यहाँ पे आ सकता है। स्पैनिंग द डैश, अब ये किसको कहाँ तक फैला हुआ भाई, स्पैन का मतलब है यहाँ पे फैला हुआ, कहाँ पे फैला हुआ भाई, तो पूरे दुनिया भर में फैला हुआ है, सभी जगहों पे फैला हुआ है, तो दुनिया भर या सभी जगहों से रिलेटेड यहाँ पे वर्ड आएगा। अब देखिए इसको लेके आपको घबराने परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसका क्लू देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ग्लोबल, मतलब ग्लोब लेवल पे, वर्ल्ड लेवल पे ऐसा कुछ यहाँ पे आएगा।
अब आगे बढ़ते हैं, इसके बाद हम लोग थ्री के बाद इंटरनेट इज अ ग्लोबल। अब इंटरनेट क्या है, तो ग्लोबल लेवल पे फैला हुआ कोई चीज है किसका, कंप्यूटर्स का, ठीक है। तो नेटवर्क होगा या वेब होगा या इस तरीके का कोई वर्ड अप्रोप्रिएट यहाँ पे आ सकता है। दैट अलाउज, अब ये देखिए ये दैट क्या है भाई, रिलेटिव प्रोनाउन है, रिलेटिव प्रोनाउन है ये। अब इस रिलेटिव प्रोनाउन का यूज इस कंप्यूटर के लिए नहीं हो रहा है, यहाँ पे जो वर्ड आप यूज करेंगे, क्योंकि ये देखिए ये क्या है, प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के पहले भी नाउन आएगा, प्रेपोजिशन के बाद में भी नाउन आएगा, ठीक है। तो ये नाउन है, प्रेपोजिशन के पहले और बाद में दोनों जगहों पे नाउन आता है, ठीक है। लेकिन जो वर्ब एग्री करता है किसके अकॉर्डिंग, प्रेपोजिशन के पहले वाले के अकॉर्डिंग, तो यहाँ जो आएगा इसी के अकॉर्डिंग ये यहाँ पे अलाउज है। अलाउज अर्थात ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, अर्थात यहाँ पे वर्ब है सिंगुलर, अर्थात यहाँ जो वर्ड हम यूज करेंगे वो होगा सिंगुलर नाउन, ठीक है। आप देखिए एडवर्ब के क्लास में हमने आपको बताया था, यदि किसी वर्ड के लास्ट में इस, इक, इबल, अल लगा हुआ हो, ये देखिए ए एल अल लगा हुआ है, ये क्या है, तो ये है एडजेक्टिव, अर्थात यहाँ पे हमें क्या चाहिए, कोई ना कोई नाउन चाहिए, ठीक है। तो एडजेक्टिव के बाद देखिए क्या आता है, यहाँ पे बोर्ड को थोड़ा क्लीन कर लें। एडजेक्टिव के बाद क्या आता है, नाउन आता है। प्रेपोजिशन के पहले क्या आता है, नाउन आता है। यहाँ पे हमें क्या चाहिए, नाउन चाहिए, ठीक है। That allows individuals to communicate dash with one another. देखिए कम्युनिकेट करने के लिए चाहिए किससे, एक दूसरे से, ठीक है। अब देखिए ये एक वर्ड है और ये एक वर्ड है वन अनदर, इन दोनों को जोड़ने का काम कौन करेगा भाई, तो यहाँ पे कुछ ना कुछ जोड़ने वाला चाहिए। जोड़ने वाला दो ही पार्ट्स ऑफ स्पीच होता है, एक कंजक्शन दूसरा प्रेपोजिशन। कंजक्शन किसका का, किसको जोड़ने का काम करता है, कंजक्शन दो क्लॉजेज को या दो सेंटेंसेस को जोड़ने का काम करता है। प्रेपोजिशन किसको जोड़ने का काम करता है, दो वर्ड्स को जोड़ने का काम करता है, ठीक है। अर्थात यहाँ पे दो वर्ड को कनेक्ट करना है तो यहाँ पे हमें कोई ना कोई प्रेपोजिशन चाहिए, ठीक है। अब आइए बोर्ड को एक बार फिर से हम लोग क्लीन करते हैं और अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे भी से रिलेटेड कोई वर्ड चाहिए था, आ जाइए, internet another to other also, तो ज़्यादा बेहतर आंसर है कि हम लोग यूज करें also, also known as the net, ठीक है। Is the network dash computers, किसका है भाई, तो कंप्यूटर्स का है। अब का के की के रेफरेंस में उठा लीजिए, क्या चाहिए आपको, तो आपको चाहिए ऑफ, ठीक है। Next computer spanning the dash, spanning the dash मतलब कहाँ पे फैला हुआ है भाई, तो देखिए हमने आपको बताया था कि इसका क्लू यहाँ पे दिया हुआ है ग्लोबल, तो वर्ल्ड लेवल पे, ग्लोबल लेवल पे, ठीक है। Next global dash of computers four में चाहिए हमें, तो ग्लोबल के बाद यहाँ क्या चाहिए था, यहाँ पे चाहिए था हमें नाउन। अब नाउन चाहिए हमें तो हम क्या यूज करेंगे, वेब का यूज करें या नेट का यूज करें, कनेक्ट तो होगा नहीं, वायरलेस होगा नहीं, वायरलेस ऑफ कंप्यूटर्स नहीं होता है, ठीक है। वेब ऑफ कंप्यूटर्स हो सकता है, नेट ऑफ कंप्यूटर्स हो सकता है, तो नेट ऑफ कंप्यूटर नहीं, वेब ऑफ कंप्यूटर, क्योंकि इंटरनेट की बात की जा रही है। इंटरनेट क्या है भाई, तो एक प्रकार का वेब है।
ठीक है, next, that allows individuals to communicate. अब फाइव में चाहिए था हमें कोई ना कोई प्रेपोजिशन, तो अब हमें क्या चाहिए, एक दूसरे के साथ, साथ के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, विथ, विथ वन अनदर। ठीक है, बात समझ में आई। तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा कि इस तरीके से बिल्कुल आसान तरीके से कूल होके हम लोग क्लोज टेस्ट को सॉल्व करते हैं और यहाँ पे इस तरीके से बिल्कुल आसान होता है इनको सॉल्व करना। ठीक है, इसमें घबराने की, टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और आप में से ऐसे बच्चे जिनकी इंग्लिश थोड़ी वीक है, जिनकी इंग्लिश थोड़ी वीक है, उनको भी क्लोज टेस्ट में घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि क्लोज टेस्ट एक इंग्लिश का ऐसा सेक्शन है, पूरे इंग्लिश में सबसे आसान सा सेक्शन यही होता है। वोकैब आपको याद करना होता है। ठीक है, वोकैब से टोटल दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सिनोनिम्स के दो क्वेश्चन, एंटोनिम्स के दो क्वेश्चन, ओ डब्ल्यू एस के दो क्वेश्चन, ईडियम्स एंड फ्रेजेस के दो क्वेश्चन और मिस स्पेल्ड के दो question. Total number of question कितने होते हैं, दस होते हैं, लेकिन दस में दस आपके सही हो जाएंगे, इसके कहीं कोई गारंटी नहीं है। बट ये एक ऐसा सेक्शन है कि यदि आप ठीक-ठाक प्रैक्टिस कर लें तो दस में कम से कम आठ तो आपको आएंगे ही आएंगे, अर्थात पांच क्वेश्चन में आपके चार क्वेश्चन करेक्ट होंगे। जो बच्चा बहुत ज़्यादा मेहनत करेगा उसके दस में दस अर्थात पाँच के पाँच क्वेश्चन करेक्ट होते हैं। जो एवरेज लेवल का काम करेगा, मेहनत करेगा, उसके भी आप देखेंगे कि दस में, सॉरी, पाँच में तीन क्वेश्चन तो करेक्ट होते ही हैं, अर्थात दस में छः नंबर उसको भी आता है। इतना आसान होता है। ठीक है, लेकिन ये गारंटी अपने वोकैब में नहीं होता है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे आते हैं, इसको भी हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। देखिए डार्कनेस मतलब अंधेरा, अंधेरा नाम सुनते ही आपको शक्तिमान सीरियल याद आ गया होगा और किलविश की याद जरूर आ गई होगी, है ना, अंधेरा कायम रहे। तो उसी से रिलेटेड यहाँ पे कुछ कहानी है, अब शक्तिमान से रिलेटेड नहीं है भाई। ठीक है, इसके पैसेज को आइए सबसे पहले हम लोग पढ़ें। डार्कनेस, डार्कनेस क्या नाउन है। Darkness dash began to dash on all sides, मतलब डार्कनेस जो है फैलना शुरू किया। देखिए ये बिगेन है, बिगिन, बिगेन, बिगन, ठीक है, तो ये वर्ब का सेकंड फॉर्म है, मतलब फैलना शुरू किया। अब या तो बढ़ना, अंधेरा बढ़ना शुरू किया था या कम होना शुरू किया था। अब यहाँ पे बढ़ने से रिलेटेड वर्ड भी आ सकता है, घटने से रिलेटेड वर्ड भी आ सकता है, तो यहाँ पे आपको घबराने की जरूरत नहीं है। ठीक है, इंक्रीज डिक्रीज से रिलेटेड यहाँ कोई भी वर्ड आ सकता है, दोनों का दोनों सही होगा।
अब एग्जैक्टली कौन सा सही होगा ये डिपेंड करेगा आगे के स्टोरी पे। तो थोड़ा सा आगे बढ़िए, आपको इस क्वेश्चन का किस तरीके का आंसर करना है वो आगे सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। Begin to dash on all sides, मतलब चारों तरफ फैलना शुरू हो गया या चारों तरफ कम होना शुरू हो गया। यहाँ तक में हमारा डाउट क्लियर नहीं हुआ। So I could not have any view of the things. अच्छा, मतलब यहाँ पे ये बताया गया कि इसीलिए अब मैं जो था चीज़ों को ठीक तरीके से देख नहीं पा रहा था। अब चीज़ों को यदि आप ठीक तरीके से नहीं देख पा रहे, मतलब अंधेरा ज़्यादा बढ़ा होगा, अंधेरा जो था, डार्कनेस जो था वो इंक्रीज किया होगा कि डिक्रीज किया होगा, ठीक है, तो इंक्रीज किया होगा, इसीलिए हम लोग उसको ठीक से नहीं देख पा रहे थे। अर्थात यहाँ पे अब ये क्लियर हो गया कि यहाँ पे हमारा आंसर क्या होगा, अंधेरा बढ़ने वाला होगा, begin to dash on all sides, ठीक है, तो चारों तरफ फैल रहा होगा, बढ़ रहा होगा। अब इससे रिलेटेड वन और टू में हमें आंसर करना पड़ेगा। So I could not have any dash of the view things that dash along our way, मतलब अब हमारे रास्ते में जो चीज़ें हम लोगों को नीचे ज़मीन पे पड़ी हुई रही होगी या बिखरी हुई होगी, उसको हम लोग देख नहीं पा रहे थे। तो पड़ा हुआ होना, रखा होना या इस तरीके का वर्ड हमें ऑप्शन नंबर फोर में चाहिए, ठीक है। अब क्या चाहिए हमें भाई, अब इसके आगे हमें चाहिए क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। Our train stopped at two important station, हमारा जो ट्रेन था वो दो महत्वपूर्ण स्टेशंस पे रुका। बड़ा स्टेशन होगा, बढ़िया सा स्टेशन होगा, वहां पे रुका। Before we dash our home town, अब देखिए यहाँ पे, चूंकि यहाँ पे ये जो पैसेज है शुरुआत किससे हो रही है, पास्ट से। तो याद कीजिए हमने आपको टेंस में जब पास्ट इंडेफिनिट पढ़ाया था तब हमने आपको बताया था कि यदि किसी यदि किसी भी सेंटेंस, यदि एक से ज़्यादा वर्ब एक साथ आए, एक से ज़्यादा सेंटेंस एक साथ आए, तो यदि पहला वर्ब पास्ट में हो तो उसके बाद आने वाले सारे वर्ब किस में रखते हैं हम लोग, पास्ट में रखते हैं। तो यहाँ पे अब हम लोगों को जो वर्ब यूज करना होगा वो प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर तीनों में से कौन से टेंस में रहेगा, तो वो रहेगा पास्ट में, ठीक है। जब हम लोग यहाँ पे देखें, फिर से जरा पढ़ के हम लोग देखें, our train stopped at two important stations before we dash our home town. जब तक हम लोग अपने घर पहुंचे उसके पहले स्टेशन जो थी, दो ट्रेन जो थी दो इम्पोर्टेंट स्टेशंस पे रुक चुकी थी या रुकी थी, ठीक है। चलिए अब इससे रिलेटेड हम लोग आंसर करना शुरू करें। देखिए पढ़ना हम लोग यहाँ से शुरू करें तो यहाँ पे ये देखिए ये क्या है, वर्ब है, तो इंक्रीज या डिक्रीज से रिलेटेड वर्ड चाहिए। यहाँ भी इसी तरीके का हमें कोई वर्ड चाहिए था क्योंकि वो पूरा सेंटेंस इसी टाइप का टोन एक्सप्रेस कर रहा है, ठीक है, इसी तरीके का मीनिंग वो एक्सप्रेस कर रहा है। तो अब जरा देखिए यदि ये क्या है, ये हमारा मेन वर्ब, ये हमारा मेन वर्ब है, तो या तो यहाँ इंक्रीज डिक्रीज से रिलेटेड कुछ आएगा ठीक है, या नहीं तो यहाँ पे क्या आएगा, या नहीं तो यहाँ पे एडवर्ब आएगा। एडवर्ब आएगा तो एडवर्ब यहीं पे क्यों आएगा, क्योंकि यह है मेन वर्ब। और यदि किसी भी सेंटेंस में, याद कीजिए हमने आपको एडवर्ब पढ़ाते हुए बताया था, यदि किसी भी सेंटेंस में एक ही मेन वर्ब हो तो एडवर्ब कहाँ यूज करते हैं, मेन वर्ब के पहले यूज करते हैं। यदि सेंटेंस में एक हेल्पिंग वर्ब और एक मेन वर्ब हो तो एडवर्ब का यूज कहाँ करते हैं, हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दोनों के बीच में यूज करते हैं। यदि किसी सेंटेंस में दो दो हेल्पिंग वर्ब हो और एक मेन वर्ब भी हो तो एडवर्ब कहाँ यूज करते हैं, दोनों हेल्पिंग वर्ब के बीच में यूज करते हैं। Verb B E B, B E B के फॉर्म को आप समझ पा रहे हैं, ठीक है, is M R was were ऐसा वाला अगर हो तो वहां पे एडवर्ब कहाँ यूज करते हैं, इनके बाद यूज करते हैं। क्लियर है डाउट? चलिए तो अब आ जाइए यहाँ पे हम लोग देखें, यहाँ देखिए जितने भी ऑप्शन हम लोगों को दिखाई दे रहे हैं सबके लास्ट में देखिए क्या लगा हुआ है, एल वाई लगा है। और सबके एल वाई यदि आप रिमूव कर दीजिए तो एल वाई जैसे ही आप रिमूव करेंगे सबके लास्ट में क्या लगा हुआ है, ए एल लगा हुआ है, अर्थात ये सब के सब क्या बन रहे हैं, एडजेक्टिव है। एल वाई यदि इस क्वेश्चन नंबर वन के चारों option A B C D जो चारों के चारों ऑप्शन हैं इनके एल वाई को यदि हम रिमूव कर देते हैं तो क्या मिलेगा हमें, ए एल मिलेगा उनके लास्ट में। और यदि किसी वर्ड के लास्ट में ए एल एल लगा हुआ हो तो वो क्या होता है, वो होता है एडजेक्टिव। तो आप याद कीजिए हमने आपको एडवर्ब पढ़ाते हुए बताया था, एडजेक्टिव के लास्ट में ए, एल वाई जोड़ के हम लोग उसको बनाते हैं एडवर्ब। एडजेक्टिव के लास्ट में एल वाई ऐड करके हम लोग एडजेक्टिव को क्या बनाते हैं, एडवर्ब बनाते हैं। ठीक है, बात समझ में आई। तो चलिए बोर्ड को एक बार फिर से यहाँ पे क्लीन करें। तो ये चारों के चारों ऑप्शन कैसे हैं, चारों के चारों हैं एडवर्ब, मतलब पार्ट्स ऑफ स्पीच के आधार पे तो हम इसका आंसर नहीं कर सकते। तो अब थोड़ा मीनिंग हम लोगों को चाहिए। ये देखिए इनिशियल से बना इनिशियली, इनिशियल का मतलब क्या होता है, स्टार्टिंग, ठीक है, इनिशियली मतलब स्टार्टिंग में। प्रूडेंशियल क्या होता है भाई, प्रूडेंशियल मतलब होता है बुद्धिमत्ता, बुद्धिमत्ता पूर्ण, बुद्धिमत्ता पूर्ण, वाइजली, ठीक है, इंटेलेक्चुअली, ठीक है। तो प्रूडेंशियली क्या बन गया, वही बन गया बुद्धिमत्ता पूर्ण तरीके से, चालाकी भरे रूप से। अब डार्कनेस को चालाकी से और मूर्खता से क्या मोहब्बत है बताइए। इंसिडेंट, इंसिडेंट क्या होता है भाई, घटना, इंसिडेंटली मतलब अचानक, ठीक है, सरप्राइजिंगली। अब ये देखिए ग्रेजुअली, अब अंधेरा कम हो या ज्यादा हो, ये अचानक से होता है क्या? नहीं होता। अचानक से कब होता है, जब बादल बरस रहे होते हैं, ठीक है, क्लाउडी मौसम होता है, बरसात का मौसम हो तो अचानक से कुछ भी हो सकता है, अदरवाइज अंधेरा फैलता भी है धीरे धीरे और कम भी होता है धीरे धीरे। क्लियर? तो हमारा आंसर क्या बनेगा, हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अब चलिए क्वेश्चन नंबर टू के पहले चारों ऑप्शन को हम लोग डिस्कस कर लें। ये देखिए ट्रांसेंड का मतलब क्या होता है भाई, ट्रांसेंड का मतलब होता है तो टू ट्रांसमिट, मतलब चेंज करना, परिवर्तन होना। कंडेंस का मतलब क्या होता है, ये होता है आपका एटिकेट्स, मैनर, किसी चीज का अच्छा व्यवहारिक तरीका।
असेंड क्या होता है भाई? तो असेंडिंग डिसेंडिंग ये तो हम लोग पढ़े ही है। तो असेंड का मतलब होता है टू इंक्रीज, ठीक है। डिसेंड का मतलब क्या होता है? टू डिक्रीज, ठीक है। अब यहाँ देखिए, अब आपके मन में फिर से वही बात आएगी कि हम असेंड भरे या डिसेंड भरे। अब देखिए अंधेरा ऊपर की तरफ नहीं चढ़ेगा, अंधेरा कहाँ फैलता है? जमीन पे, धरती पे, चारों तरफ अंधेरा फैलता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो अंधेरा कहाँ फैलेगा? ऑन ऑल साइड, चारों तरफ अंधेरा नीचे फैल रहा था, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब इसके आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। So I could not have any dash view of the things. अब कैसा व्यू भाई? अब इसके लिए ऑप्शन का मीनिंग हम लोग देखें यहाँ पे पहले। प्रेसिडेंट का मतलब क्या होता है? नेबरहुड, अड़ोस पड़ोस। कॉन्ट्राडिक्ट विरोधी। डिस्टिंक्ट मतलब स्पष्ट, साफ साफ। इंस्टिंक्ट का मतलब होता है नेचर, स्वभाव, प्रकृति। अब बताइए यहाँ पे क्या आना चाहिए? जब अंधेरा चारों तरफ नीचे फैल रहा था, इसीलिए हम लोग नीचे की चीजों को स्पष्ट रूप से नहीं देख पा रहे थे, ठीक है। स्पष्ट रूप से क्या बनेगा आंसर? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। थिंग्स that, अब ये देखिए यहाँ पे लेन, ले, लाइड, लेड। अब यहाँ पे हम में से बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन हो। क्या कंफ्यूजन है भाई? तो दो वर्ब होते हैं, आपको यहाँ पे जरा ध्यान दीजिए, दो वर्ब हम लोगों को देखने को मिलते हैं। कौन कौन से? तो एक होता है ये लाई, लाई का मतलब होता है झूठ बोलना या लेट जाना, पड़े रहना। तो लाइड, ले और इसका थर्ड फॉर्म होता है लेन, ठीक है। तो ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ये है वर्ब का सेकंड फॉर्म और ये है वर्ब का इसका थर्ड फॉर्म, ठीक है। और दूसरा होता है ले, ले का मतलब रखना, बिछना, बिछ जाना, ठीक है, या बिछाना। तो ये होता है ले और इसका सेकंड फॉर्म लेड और थर्ड फॉर्म भी होता है लेड। ये दोनों के फॉर्म में अंतर है। लाई खुद से, लाई का जो डूअर होगा वो खुद अपने आप को बिछाता है, लिटाता है, ठीक है। किस तरीके से? हॉरिजॉन्टल वे में। जैसे हमारे पास ये पेन है, ठीक है, तो अब पेन को हमने क्या किया, यहाँ पे लाई नहीं किया, हमने यहाँ पे यदि रखा है, जैसे ये पेन है, इसको यदि हम अपने हथेली पे यहाँ पे ऐसे रखें तो हमने क्या किया, इसको ले किया, ना कि लाई किया। लेकिन मुझे खुद यदि ज़मीन पे लेट जाना हो, चाहे एक्सरसाइज करना हो या कोई और काम करना हो, ठीक है, तो हम खुद को ऐसे लिटाएंगे, तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं लाई, ठीक है। बात समझ में आई? चलिए यहाँ से क्लियर करें हम लोग। अब यहाँ पे देखिए हमें वर्ब का कौन सा फॉर्म चाहिए।
ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर कौन से में चल रहे थे हम लोग, फोर में चल रहे थे। दैट आर वे, हमारे रास्ते में जो पड़ा हुआ होता है। क्यों भाई हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये जो वर्ब का फर्स्ट सेंटेंस का जो पहला वर्ब है वो किसमें है, पास्ट में। ठीक है, तो अब हमें सब क्या चाहिए, हमें चाहिए था ले वाला फॉर्म, ले का चाहिए था पास्ट, वर्ब का सेकंड फॉर्म। ठीक है, तो देखिए लेड है क्या, ये दैट लेड, ये हमारा आंसर हो सकता है। लाइट होगा नहीं क्योंकि खुद को बिछाना नहीं है, अंधेरा खुद को फैलाता नहीं है। ठीक है, अंधेरा रास्ते में पड़ा हुआ नहीं मिलता है हम लोगों को, तो ये लेन होगा नहीं। अब जरा देख लें हम लोग यहाँ पे हमें चाहिए था क्या, एक बार फिर से ले आ सकता है क्या, या लेट से ही मेरा काम चलेगा। So I could not have any any dash view of the things that that along our way. तो हमारा आंसर क्या बन जाएगा, that laid along our way. ठीक है, next, our train stopped at two important stations before we dash. हम लोग जब अपने होम टाउन पहुंचे पहुंचे उसके पहले तो पहुंचना से रिलेटेड, अब पहुंचना से रिलेटेड देखिए यहाँ पे केम वर्ब का सेकंड फॉर्म आएगा नहीं, ये कम आएगा नहीं, तो पहुंचना चाहिए था ना कि आना चाहिए था। पहुंचना का ये देखिए ये क्या है, ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ये वर्ब का सेकंड और थर्ड फॉर्म। ठीक है, तो अब हमारा आंसर रीच नहीं हो सकता, अब हमारा आंसर क्या होगा, ये होगा। और आप याद कीजिए जब हमने आपको टेंस पढ़ाना बताया था, सिखाया था, शुरू किया था, तब टेंस टॉपिक में हमने आपको बताया था कि चूंकि ये जो रीच्ड है ये वर्ब का सेकंड फॉर्म भी होता है, थर्ड फॉर्म भी होता है, तो हम लोग कैसे समझेंगे कि कब ये सेकंड फॉर्म का काम करता है, कब ये थर्ड फॉर्म का काम करता है। ठीक है, इसके रिगार्डिंग भी हमने आपको बताया था कहाँ पे, टेंस के पार्ट वन में। ठीक है, वॉइस पार्ट वन में भी हमने इस चीज़ को आपके साथ रिपीट किया था, तो आप उसको थोड़ा सा देख लीजिएगा। एक बार फिर भी हम आपको रिमाइंड करवाते चले, कोई भी ऐसा वर्ब जिसका सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों सेम होता है, सेकंड फॉर्म और दोनों और थर्ड फॉर्म दोनों सेम होता है, तो कौन से फॉर्म में इसका यूज हो रहा है इसको कैसे चेक करें, आप इसके पहले चेक कीजिएगा। यदि इसके पहले यहाँ पे कोई भी हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट हो, हेल्पिंग वर्ब यदि यहाँ पे प्रेजेंट होगा तो इसी को हम लोग मानते हैं वर्ब का थर्ड फॉर्म। लेकिन ऐसा कोई भी वर्ब जिसका सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों सेम होता है, इसके पहले आप ध्यान दीजिएगा, यदि यहाँ पे कोई भी हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट ना हो तो हम लोग इसको थर्ड फॉर्म नहीं मानेंगे, हम लोग इसी को मानेंगे सेकंड फॉर्म। ठीक है, चलिए यहाँ से आगे चलते हैं, बोर्ड को क्लीन करते हुए आगे बढ़ते हैं हम लोग, एक और cloze test को हम लोग देखते हैं। यहाँ पे देखिए आपको कई चीजें देखने को मिल रही है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे द मोर, यहाँ पे फिर मिल रहा है the more, the plus comparative degree, the plus comparative degree. आप याद कीजिए एडजेक्टिव पढ़ाते समय हमने आपको ये पढ़ाया था। ठीक है, एडजेक्टिव पार्ट टू में हम लोगों ने इसकी चर्चा करी थी।
क्या चर्चा किए थे भाई कि यदि किसी भी दो व्यक्ति या वस्तु के क्वालिटी में एक साथ साइमल्टेनियसली यदि इंक्रीज हो या डिक्रीज हो, या एक इंक्रीज करे दूसरा डिक्रीज करे, पहला डिक्रीज करे दूसरा इंक्रीज करे, तो ऐसी बात को बताने के लिए, ऐसी चीज़ों को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग दो बार कॉम्पैरेटिव डिग्री का यूज़ करते हैं विथ आर्टिकल द, जबकि सामान्य अवस्था में कॉम्पैरेटिव डिग्री के पहले किसी आर्टिकल का प्रयोग हम लोग नहीं करते। ठीक है, तो अब आइए यहाँ पे ये देखने को हम लोगों को मिला। अब आइए इसको पहले थोड़ा सा पढ़ के हम लोग समझने का प्रयास करें। इट इज़ ट्रू, ये सच है, that the more you study, के जितना ज़्यादा आप पढ़ते हैं, the more you dash your horizon. तो अब ये हॉरिजॉन क्या होता है भाई? हॉरिजॉन्टल लाइन समझते हैं, क्षैतिज रेखा, जैसे ये, ये क्या है? हॉरिजॉन्टल है। हॉरिजॉन क्या होता है भाई? जहाँ पे धरती और आकाश या पानी और आकाश, ऐसा कोई भी दो चीजें एक लाइन पे मिलती हुई नजर आती है, उस लाइन को हम लोग क्या कहते हैं? हॉरिजॉन कहते हैं। मतलब एक प्रकार से क्षमता कहें यहाँ पे। The more you study the more you dash your horizon. तो जितना ज़्यादा आप पढ़ते हैं, आप अपने मेंटल लेवल को, अपनी क्षमता को उतना ही ज़्यादा क्या करेंगे? इंक्रीज करेंगे। And hence your point of view, और इस तरीके से आपका जो दृष्टिकोण है, पॉइंट ऑफ व्यू का मतलब दृष्टिकोण, point of view undergoes a dash, वो क्या होगा? वो भी उतना ही व्यापक होता चला जाएगा, एक्सपेंड होता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा। ठीक है, a person with higher education certainly has a better, एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास हायर एजुकेशन हो, जिसकी शिक्षा दीक्षा ज़्यादा हुई हो, ठीक है, सर्टेनली हैज अ बेटर, उसका जो विचार होगा, ये देखिए आइडियाज आ गए यहाँ पे, dash and ideas to help in community and societal. तो उसका जो दृष्टिकोण होगा, उसका जो विचार होगा, वो निश्चित रूप से दूसरे कम पढ़े लिखे लोगों से ज़्यादा बेहतर होगा। ठीक है, विचार दृष्टिकोण उसका कैसा होगा? बेहतर होगा। और वो कम्युनिटी में जो समुदाय है, जो भी हमारा समाज है, उसके डेवलपमेंट में या उसके उत्थान में, उसके उन्नति में उसका जो योगदान होगा या दृष्टिकोण होगा वो कैसा होगा? वो भी ज़्यादा होगा। ठीक है, ideas that are gathered from such people, और ऐसे लोगों से लिया गया जो विचार होगा, provide a global for the nation as a whole. तो वो क्या करेगा? ग्लोबल लेवल पे उसका जो विचार होगा, दृष्टिकोण होगा, वो ग्लोबल लेवल का होगा, इंटरनेशनल लेवल का होगा। ठीक है, जैसे कई बार आप देखेंगे कि अपने गांव से निकल के कोई इंसान बाहर जाता है, कई बार वो विदेश तक जाता है। ठीक है, यदि पढ़ा लिखा हो तो और अच्छी बात है, जितना ज़्यादा पढ़ा लिखा हो उतनी अच्छी बात है। ठीक है, कई बार आप देखेंगे कि गांव का कोई कम पढ़ा लिखा साधारण सा व्यक्ति भी कहीं बाहर चला जाता है, काफ़ी दिनों तक बाहर रहता है, बाहर से आके फिर अपने गांव में, अपने अड़ोस पड़ोस में जो भी घर बनाता है, तो आप देखेंगे कि उसका जो घर होता है, उसका जो रहन सहन होता है, वो काफ़ी चेंज हो चुका होता है, ठीक है, और वो अब इंटरनेशनल लेवल की बातें करता है या कम से कम नेशनल लेवल की बातें करता है, न कि गांव मोहल्ले वाली बात करता है कि उसकी बातें उससे, उसकी बातें उससे, ठीक है। जो आम तौर पे कम पढ़े लिखे या जो गरीब समाज होते हैं, ठीक है, जिनकी समझदारी कम होती है, ऐसे लोग बात करते हैं। नहीं, जैसे चुनाव आता है तो सबसे ज़्यादा एक मुद्दा उठता है महंगाई, भाई आलू का रेट इतना हो गया, प्याज का रेट इतना हो गया, टमाटर का रेट इतना हो गया, और कुछ दूसरे पॉलिटिकल पार्टी वाले लोग आते हैं, चाहे वो बीजेपी हो, चाहे आप हो, चाहे कांग्रेस हो या और कोई भी लोकल पार्टी हो। तो आप देखेंगे कि जिस पार्टी की गवर्नमेंट हो उसके अलावा जो अपोजिशन पार्टी वाले लोग आते हैं वो लोग क्या बोलेंगे, भाई तो हमारी सरकार बनवाइए आलू दो रुपये हो जाएगी। ये कभी पॉसिबल है? कभी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो क्रूड ऑयल है वो इन सबों का सबसे बड़ा फैक्टर होता है, क्योंकि सभी चीज़ों की ढुलाई उसी पे होती है। चाहे वो फर्टिलाइज़र है तो फर्टिलाइज़र जहाँ से बनता है, ठीक है, वहाँ पे उसका रेट कम होता है, बट मार्केट तक किसान तक पहुँचते पहुँचते उसका रेट कुछ और हो जाता है। किसान को अपने उपज का कीमत बहुत कम ही मिलता है, बट वो मार्केट तक आते आते उसकी कीमत बहुत ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, ड्यू टू कैरेज चार्ज। बात समझ में आ रही है? तो इन कारणों से ऐसा होता है। तो कुछ वैसे ही बात यहाँ पे कही गई है। तो जो पढ़े लिखे जो समझदार लोग हैं उनको समझ में आता है कि महंगाई के रीजंस क्या-क्या हैं, क्या-क्या नहीं। जैसे अभी रसिया यूक्रेन वॉर चल रहा है तो इंटरनेशनल लेवल पे जो क्रूड ऑयल की प्राइस है वो बढ़ गई। अब इंटरनेशनल लेवल पे जब उसकी प्राइस बढ़ गई तो हम नीचे कहाँ कम कर सकते हैं? हाँ, एक काम ज़रूर हो सकता है कि अपनी जो नेशनल गवर्नमेंट है, सेंट्रल जो गवर्नमेंट है, जो स्टेट गवर्नमेंट है, ये दोनों ही गवर्नमेंट मिलके अपने अपने टैक्सेशन को कम करें, तो ये चीज़ें पॉसिबल है। बट यहाँ पे वो लोग भी मजबूर हैं, नहीं करते। इसके भी कई रीजंस हैं, क्योंकि सारे गवर्नमेंट को रेवेन्यू कहाँ से आता है? यहीं से आता है, शराब बेच के आता है, ठीक है, वगैरह वगैरह। तो इन चीज़ों पे इनका जो टैक्सेशन है वो ये लोग कम नहीं करते, क्योंकि अपने देश भारत में सबसे ज़्यादा टैक्स इवेडर्स हैं, टैक्स चोरी करने वाले लोग सबसे ज़्यादा हैं, देश की जनसंख्या बहुत ज़्यादा है और उसके हिसाब से टैक्स पेयर्स की संख्या बहुत ही कम है, ठीक है। इन सभी कारणों से भी ऐसा कर पाना संभव नहीं होता है, वरना सेंट्रल गवर्नमेंट के स्टेट गवर्नमेंट के खर्चे नहीं चल पाएंगे, ठीक है। चलिए तो आइए अब यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग इसको बनाने का प्रयास करते हैं। देखिए इसका आंसर क्या क्या बनेगा। It is true that the more you study the more you dash your horizon. मतलब यहाँ पे क्या होगा, तो अपना जो क्षमता है उसको हम लोग क्या करते हैं, बढ़ाते हैं। तो बढ़ाने के लिए एक्सचेंज का यूज़ करेंगे नहीं, नैरो का यूज़ करेंगे नहीं, कन्वर्ट मतलब बदलना, एक्सपेंड बढ़ाते हैं, ठीक है।
अब क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलते हैं। And hence your point of view undergoes a dash. देखिए अ लगा हुआ है, आर्टिकल का यूज़ किया गया, मॉडिफायर का यूज़ किया गया, डिटर्मिनर का यूज़ किया गया, अर्थात उसके बाद क्या चाहिए, कोई ना कोई नाउन चाहिए। और देखिए जितने ऑप्शन है सब के सब नाउन है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, पॉइंट ऑफ व्यू क्या होता है, जितना ज़्यादा हम लोग पढ़ते हैं उतना ज़्यादा हम लोग का क्षमता बढ़ता चला जाता है, उतना ही ज़्यादा हम लोग का जो दृष्टिकोण है, विचार है, वो क्या होता जाता है, बदलता चला जाता है, इंक्रीज करता चला जाता है। सक्सेशन, उत्तराधिकार, ये होगा नहीं। एनलार्जमेंट मतलब वो कोई फिजिकल बॉडी नहीं है, इलास्टिक नहीं कैसे खींच के एनलार्ज कर दें। बैकवर्डनेस मतलब और घटिया होता चला जाता है, ये नहीं होगा। फिर एक ही ऑप्शन है ट्रांसफॉर्मेशन, ज़्यादा से ज़्यादा होता रहता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। इट इज़ टू, अच्छा ये टू तो हो गया था, चलिए थर्ड की तरफ चलते हैं। A person with higher education certainly has a better, better क्या होगा भाई उसका, तो बेटर देखिए यहाँ पे क्या क्या हो सकता है। रूटीन, रूटीन बेहतर होगा। स्कोप, स्कोप तो छोड़ ही दीजिए भाई, जो हायर एजुकेशन किया है तो यहाँ पे सोसाइटी के रेफरेंस में उसका स्कोप नहीं हो सकता, सोसाइटी के रेफरेंस में उसका रूटीन नहीं हो सकता, हो सकता, सोसाइटी के रेफरेंस में उसका लक नहीं हो सकता। लक उसका काम कहाँ करेगा, नौकरी लेने में, बिजनेस करने में, और वहीं पे उसका रूटीन भी होगा, इसलिए ये भी गया काम से। अब क्या होगा भाई, आउटलुक होगा। मतलब जैसे अभी हम बता रहे थे कि गांव का कोई कम पढ़ा लिखा इंसान भी बाहर जाता है और बाहर कुछ अच्छे दिनों तक रहता है, ठीक है, लंबे समय तक रहता है, तो आप देखिएगा उसका जो लाइफ स्टाइल है वो चेंज कर जाता है। तो लाइफ स्टाइल से रिलेटेड क्या, आउटलुक, दिखावा, ठीक है, एंड आइडियाज़, और उसका आउटलुक तो चेंज करता ही है, रहन सहन तो चेंज करता ही है, उसके विचार भी बदल जाते हैं। और ideas to help in community and societal, और कम्युनिटी और सोसाइटी का जो डेवलपमेंट है, तो डेवलपमेंट से रिलेटेड वर्ड देखिए, डेवलपमेंट यहाँ लिखा हुआ है, तो सीधा आंसर हमारा क्या बनेगा, डेवलपमेंट मैच्योरिटी होगा नहीं। ये देखिए राइपेनिंग, राइपेनिंग क्या होता है भाई, पकाना किसी चीज़ को, राइप मतलब पकाना, जैसे आम कच्चा भी होता है पका भी होता है, ठीक है, तो राइपेनिंग मतलब आम को पकाना, कच्चे चीज़ को पकाना। इलेबोरेशन, इलेबोरेट क्या होता है, सजाना, अलंकृत करना, डेकोरेट करना, तो इलेबोरेशन मतलब श्रृंगार, सजावट, ठीक है। तो यहाँ सोसाइटी और कम्युनिटी के सजावट की बात नहीं होती, किसकी बात होती है, उसके डेवलपमेंट की बात होती है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। Ideas that are gathered from such people provide a global, global level का जो नज़रिया होता है, बातें होती है, ये नेशनल लेवल की ऐसी बातें वो करता है। चूँकि यहाँ पे लिखा हुआ है ग्लोबल, तो हम लोगों को ग्लोबल लेवल पे सोचने की बात करनी है। अब global dash for the nation as a whole, तो ग्लोबल क्या होगा, प्रोपोर्शन मतलब अनुपात नहीं हो सकता, पोस्चर मतलब शारीरिक स्थिति, ठीक है, पोस्चर शारीरिक स्थिति ये नहीं होगा। प्रीजुडाइज, प्रीजुडाइज क्या होगा भाई, पक्षपात, बायसनेस, तो ये भी नहीं होगा।
पर्सपेक्टिव, दृष्टिकोण, तो उसका जो दृष्टिकोण होगा कैसा होगा, ग्लोबल लेवल का होगा, ठीक है। तो आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो देखिए ज़्यादा पढ़ने लिखने से यही सब बातें होती हैं। ज़्यादा पढ़ लिख जाइएगा, ज़्यादा आप एडिटोरियल वगैरह पढ़िएगा, तो आप जैसे देखते हैं कि बैंकों का जो प्राइवेटाइजेशन हो रहा है तो मैक्सिमम लोग को ये बुरा लगता है कि बैंकों को प्राइवेट नहीं होना चाहिए, बैंकों को गवर्नमेंट का ही यूनिट बने रहना चाहिए, ठीक है, पीएसयू ही बने रहना चाहिए, ठीक है। बट ऐसा होता नहीं है क्योंकि मार्केट इससे नहीं चलती है। अब इसके कई रीजन्स हैं जो अब इसके बारे में आप थोड़ा ज़्यादा पढ़िएगा, लिखिएगा, ढूंढने का प्रयास कीजिएगा तो आपको इसके आंसर मिलेंगे। तो इस तरीके से आज के इस क्लास में हम लोगों ने देखा कि cloze test को बनाने के कई अलग-अलग पर्सपेक्टिव होते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ और पर्सपेक्टिव को, ऐसे ही कुछ और ट्रिक्स को हम लोग और कुछ और पैटर्न को हम लोग जानने का, सीखने का, समझने का, सॉल्व करने का प्रयास करेंगे cloze test के अपने नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो हम तब, तब तक आपसे चाहेंगे कि आप लगातार इनकी प्रैक्टिस करते रहें, ठीक है। और एक ही cloze test को यदि आपको समझने में दिक्कत जाती है तो इनिशियली शुरुआती अवस्था में आप एक ही cloze test को समझ समझ के दो बार, चार बार, पांच बार लगातार बनाने का प्रयास कीजिए, सो that कि आपका जो थिंकिंग एबिलिटी है ये इम्प्रूव करे, ठीक है। और जिस तरीके से हम parts of speech, grammar, understanding, vocab, इन सब की बात कर रहे हैं, ये भी आपका धीरे-धीरे इम्प्रूव करेगा, ठीक है। और यही सारी चीज़ें आपको एग्जाम में जाके फाइव आउट ऑफ फाइव करेक्ट करवाएंगी, अर्थात cloze test में दस में दस का, दस में दस नंबर लाने में आपके मदद करेंगे, ठीक है। तो आज के अपने इस क्लास को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं, यहीं पे कंक्लूड करते हैं। मिलते हैं बहुत जल्द हम लोग अगले क्लास में। तो नेक्स्ट डे मिलेंगे हम लोग अगले क्लास में। तब तक के लिए आप सबों को बहुत बहुत धन्यवाद।